अस्सलाम वालेकुम welcome back to my channel with a new video. आज की वीडियो है हमारी टेंथ क्लास की केमिस्ट्री के practical notebook के ऊपर। नाइन्थ क्लास की chemistry practical notebook की वीडियो मैं पहले ही अपने चैनल पे आप लोगों के साथ शेयर कर चुकी हूँ। उम्मीद रखती हूँ कि वो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रही होगी। तो आज की वीडियो है हमारे हमारे पास टेंथ क्लास की केमिस्ट्री की practical notebook के ऊपर। यहाँ पर बारी बारी आपको practical notebook की सारी सारी डिटेल आपको दी गई है। आप इजीली इस वीडियो की हेल्प से स्क्रीनशॉट लेकर अपनी practical notebook तैयार कर सकते हैं। practical notebook बनाना बहुत ही आसान काम है। आप विद इन टू डेज़ अपनी practical notebook इजीली ख़ुद तैयार कर सकते हैं। इसका प्रोसीजर भी बिल्कुल सेम है, जिस तरह हमने पहले practical नोटबुक्स बनाई हैं, उसी तरह हम ये practical नोटबुक्स भी बनाएंगे। मैं उम्मीद रखती हूँ कि ये practical notebook की वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रही होगी। इसके लिए सबसे पहले आपने टाइटल लिखना है, फिर मटेरियल रिक्वायर्ड लिखना है, फिर उसके बाद एपरेटस और मटेरियल रिक्वायर्ड सेम ही है। उसके बाद आप लोग अपना प्रोसीजर लिखेंगे और जो साथ आपको पेज गिवन है उस पर आप डायग्राम्स और ऑब्जर्वेशंस बनाएंगे। ये वीडियो मैं उम्मीद करती हूँ कि आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगी। आप इसमें से स्क्रीनशॉट लेकर भी इजीली अपनी practical notebook within two days तैयार कर सकते हैं। practical notebook बनाना बहुत ही आसान काम है, ये बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है। आप इजीली ख़ुद practical notebook तैयार कर सकते हैं। इसी तरह आपको ये सारी practical नोटबुक्स की video one by one given कर दी गई है। उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आएगी। तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। practical notebook बनाना बहुत ही आसान काम है। स्टूडेंट्स इसको बहुत मुश्किल समझते हैं, लेकिन अगर आप बाज़ार से बनी बनाई practical notebook लेने के बजाय ख़ुद अपने हाथों से practical notebook बनाएंगे तो इसके आपको बहुत सारे बेनिफिट्स होंगे। मैं आपको यही मशवरा दूंगी कि आप ख़ुद practical notebook बनाएं, क्योंकि ये आपके लिए ज़्यादा हेल्पफुल रहेगी। क्योंकि एक दफ़ा अगर प्रैक्टिकल्स आपके हाथ से गुज़र जाएंगे तो वो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। मुझे उम्मीद है कि ये आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रही होगी। और एक और चीज़, practical notebook में हमेशा डायग्राम्स आपने लेड पेंसिल से बनानी है, कभी भी पेन या मार्कर से डायग्राम्स नहीं बनानी है।